क्वेश्चन नंबर एट को बच्चों सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ है three cot A equal to four, check one minus tan square A upon one plus tan square A equal to cos square A minus sine square A. Check करना है कि ये जो वैल्यू है वो दोनों एक दूसरे के इक्वल है या नहीं। तो सॉल्व करते हैं। सबसे पहले बच्चों हम लोग लिख लेते हैं गिवन क्या है, three cot A equal to four दिया हुआ है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे कॉट ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर अपॉन थ्री। तो कॉट थीटा इक्वल टू क्या होता है, base upon perpendicular, base upon perpendicular. तो देखो यहाँ पे बेस दिया हुआ है, कोई राइट एंगल ट्रायंगल है फोर और परपेंडिकुलर दिया हुआ है थ्री। तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लो सिंपल, एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लो जिसमें एंगल दे दो यहाँ पे ए, ए के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है तो परपेंडिकुलर दिया हुआ है थ्री और बेस कितना दिया हुआ है बच्चों, फोर दिया हुआ है। इसका नाम दे दो ए बी सी। तो देखो ये थ्री है, ये फोर है, तो इसको पाइथागोरस से फाइंड करोगे तो four square plus three square under root पच्चीस आएगा, जिसका वैल्यू क्या आएगा, फाइव आएगा। तो हम लोग ने एसी साइड को भी फाइंड कर लिया। अब टेन स्क्वायर ए फाइंड करते हैं, टेन स्क्वायर ए। तो टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है बच्चों, टेन थीटा इक्वल टू होता है, क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर क्या है यहाँ पे, three upon four equal to three upon four. अब इसका स्क्वायर करेंगे तो टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर। तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, नाइन अपॉन सिक्सटीन। ठीक है, नाइन अपॉन सिक्सटीन। अब इसका वैल्यू हम पुट करेंगे इसमें। यहाँ पे हम लोग कॉस ए और साइन ए का भी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो देखो cos, cos theta equal to क्या हो जाएगा, कॉस थीटा इक्वल टू हो जाएगा base upon hypotenuse four upon five. तो इसका स्क्वायर करो, कॉस स्क्वायर थीटा, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, sixteen upon five, sixteen upon five. अब इसी प्रकार फाइंड कर लो साइन थीटा, साइन ए का वैल्यू फाइंड कर लो। तो साइन ए क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन फाइव। तो साइन स्क्वायर ए क्या हो जाएगा बच्चों, साइन स्क्वायर ए हो जाएगा नाइन अपॉन फाइव। ठीक है, अब हम लोग ने साइन स्क्वायर का भी वैल्यू फाइंड कर लिया, सॉरी कॉस स्क्वायर का भी वैल्यू फाइंड कर लिया, साइन स्क्वायर का भी वैल्यू फाइंड कर लिया, टेन स्क्वायर का भी वैल्यू फाइंड कर लिया। अब हम पुट करते हैं इन सारे वैल्यू को यहाँ पे। तो देखो tan square A cos square A minus sine square A का वैल्यू पुट करेंगे इस इक्वेशन में, तो क्या आ जाएगा बताओ, one minus tan square theta का वैल्यू क्या आया था, nine upon sixteen upon one plus nine upon sixteen, ठीक है, इक्वल टू हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए का वैल्यू कितना आया, sixteen upon twenty five minus nine upon twenty five. तो देखो यहाँ से ये करोगे ऊपर वाला टर्म, तो ऊपर वाला टर्म क्या हो जाएगा, sixteen minus nine upon sixteen divided by sixteen plus nine upon sixteen. तो यहाँ से देखो ये टर्म सिक्सटीन सिक्सटीन क्या हो जाएगा, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा, इक्वल टू हो जाएगा, देखो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ये टर्म क्या हो जाएगा सिक्सटीन माइनस नाइन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये देखो sixteen minus nine upon sixteen plus nine कितना आ जाएगा, sixteen minus nine seven upon twenty five, ये भी कितना वैल्यू आएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो ये दोनों एक दूसरे के क्या है, इक्वल है, तो ये क्या होगा, यस होगा।